प्यारे बच्चों, जय हिंद। अर्थशास्त्र गुरुजी की कक्षा में एक बार फिर आपका स्वागत है। तो आज का हमारा टॉपिक है Main facilities provided by modern banking, मतलब आधुनिक बैंकिंग द्वारा प्रदान की गई मुख्य सुविधाएँ। प्यारे बच्चों, ये हमारे +2 Macroeconomics का हम पढ़ रहे हैं ग्यारहवां Chapter और ये पांचवा टॉपिक है, तो ग्यारह पॉइंट पाँच इसका नंबर रहेगा। और +2 Macroeconomics की है ये वीडियो नंबर सिक्सटी फोर और +2 ओवरऑल Syllabus की अब हम पढ़ रहे हैं वीडियो नंबर वन फिफ्टी टू को। बच्चों, इस ग्यारहवें बैंकिंग वाले Chapter में अभी तक चार टॉपिक में हमने पढ़ा कमर्शियल बैंक्स क्या है, Central Bank क्या है और इन दोनों के कार्य तथा इन दोनों में अंतर। तो आज का हमारा जो अंतिम टॉपिक इस Chapter का है वो ग्यारह पॉइंट पाँच, इसमें हम पढ़ने वाले हैं आधुनिक बैंकिंग द्वारा प्रदान की गई मुख्य सुविधाएं क्या है। तो आज के टॉपिक में हम पढ़ने वाले हैं भारतीय बैंकिंग सिस्टम के बारे में। तो बच्चों, भारतीय बैंकिंग प्रणाली का आधुनिकीकरण मल्टी डायमेंशनल मतलब बहुविमीय रहा है पहले से ही। तो भारत के देशीय बैंक बहुराष्ट्रीय बैंकिंग निगमों के साथ टफ कंपटीशन अर्थात कड़ी प्रतियोगिता के आधार पर व्यवसाय की विभिन्न परियोजनाओं को अपना रहे हैं, प्लान्स को एक्टिवेट कर रहे हैं तथा अपने व्यवसाय का गुणात्मक एवं मात्रात्मक विस्तार भी बच्चों कर रहे हैं। इस प्रकार बच्चों, निम्नलिखित सुविधाएँ, सुधार एवं परिवर्तन भारतीय बैंकिंग प्रणाली में आधुनिकीकरण को उजागर करते हैं। इसमें सबसे पहले हम पढ़ते हैं नंबर एक, पर्सनलाइज्ड बैंकिंग मतलब व्यक्तिगत बैंकिंग। बच्चों, आजकल व्यापारिक बैंक अपने ग्राहकों के साथ बहुत ही अच्छे से तालमेल बना करके, व्यक्तिगत संबंध बना करके व्यक्तिगत बैंकिंग की आवश्यकताओं की पूर्ति की ओर विशेष ध्यान दे रहे हैं। ये आवश्यकताएं बच्चों साधारण बैंकिंग पूछताछ से लेकर वित्तीय परिसंपत्तियों और देयता के प्रबंधन से संबंधित होती है। भारतीय बैंकिंग प्रणाली में यह एक मुख्य सुधार है। बेशक बच्चों, यह अभी एक शैशव अवस्था में है, बहुत ही प्रारंभिक अवस्था में है। इस प्रकार बच्चों, जब व्यक्तिगत बैंकिंग बैंकिंग प्रणाली का एक व्यापक स्वीकृत मापदंड बन जाता है, उस समय लोग बैंकिंग को जीवन की एक क्रिया स्वीकार करने के लिए बच्चों प्रेरित होते हैं। इससे बैंकिंग प्रणाली में न केवल स्थिरता आती है, बल्कि इसके परिणाम स्वरूप बैंकिंग प्रणाली की समृद्धि एवं विविधीकरण में भी बहुत अधिक सहायता मिलेगी। अब हम समझते हैं दूसरी बैंकिंग सुविधाओं की, वो हमारा है कंप्यूटराइजेशन ऑफ बैंकिंग सर्विसेज अर्थात बैंकिंग सेवाओं का कंप्यूटरीकरण। बच्चों, बैंकिंग प्रणाली के आधुनिकीकरण के संदर्भ में कंप्यूटरीकरण एक उल्लेखनीय परिवर्तन रहा है। बच्चों, आपने देखा ही होगा कि पुरानी हस्तचालित या हिसाब किताब की जो प्रणाली थी वो ना केवल बोझिल थी, बल्कि वो बहुत अधिक समय खाऊ या टाइम टेकिंग प्रोसेस भी होता था। बच्चों, कंप्यूटर सॉफ्टवेयर अब खाता खोलने से लेकर बैंक खाते में सभी लेन देन व हिसाब किताब को अच्छे से संभाल लेता है। कुशलता और परिशुद्धता अर्थात यथार्थता दोनों में ही बहुत अधिक बच्चों सुधार भी हो गया है। कंप्यूटर के वर्तमान युग में व्यापारिक बैंकों ने अपने ग्राहकों को कुछ निम्नलिखित विशेष सुविधाएँ देना प्रारंभ कर दिया है। इसको हम पढ़ेंगे चार प्रकार से। सबसे पहले इसमें नंबर एक है ई बैंकिंग और बैंकिंग ऑनलाइन। ई बैंकिंग से अभिप्राय बच्चों इलेक्ट्रॉनिक बैंकिंग से हमारा होता है, मतलब इसमें बैंकों के पास एक वेबसाइट होती है और इस वेबसाइट तक खाता धारकों को पहुँचने के लिए पूर्ण स्वतंत्रता होती है, फ्री एक्सेस उसको होता है। खाता धारक इसमें ना केवल अपने खाते के शेष या बैलेंस को ही देख सकता है, बल्कि बच्चों वह खाता धारक विभिन्न स्थानों पर विभिन्न व्यक्तियों को पैसा हस्तांतरण भी कर सकता है। किसी भी व्यक्ति को अब बैंक की खिड़की तक खड़े होने की आवश्यकता बच्चों नहीं रहती है। ई बैंकिंग के बाद दूसरी सुविधा बैंक देते हैं ऑटोमेटिक टेलर मशीन, मतलब एटीएम फैसिलिटी। बच्चों बैंकिंग सिस्टम में एटीएम का आना बैंकों के लिए एक वरदान सिद्ध हुआ है। एटीएम बच्चों एक तरह का मुद्रा वितरक मतलब मनी डिस्पेंसर है, जो हमारे उन सभी दस्तावेजों को भी संभाल लेता है जिनका बैंकों द्वारा प्रोसेसिंग हम करना चाहते हैं। बच्चों ये एटीएम हमारे पूरे देश में फैले हुए हैं और बैंकिंग क्षेत्र में कुशलता बढ़ाने में इनका बहुत अधिक महत्व है। स्वतंत्र मतलब फ्री एक्सेस के लिए नगद राशि का तुरंत लेन देन हो एवं खाता शेष की तुरंत जानकारी हो, ये हम बच्चों एटीएम से आसानी से ले सकते हैं, इसीलिए ये एटीएम अधिक लोकप्रिय भी है। और आजकल बच्चों बैंकों के काउंटर या बैंकों की खिड़की पर जाने की तुलना में अधिकतर लोग एटीएम में जाना ही पसंद करते हैं। अब हम समझते हैं तीसरी सुविधा। तीसरी हमारी है एनीवेयर बैंकिंग, अर्थात कहीं भी बैंकिंग। बच्चों कंप्यूटरीकरण और इंटरनेट ने कहीं भी बैंकिंग को करना संभव बना दिया है। पुरानी हस्तलिखित कार्यविधि बच्चों मैनुअल अप्रोच के अनुसार खाता धारक से यह अपेक्षा होती थी कि वह अपने सभी बैंकिंग लेन देन संबंधित बैंक की शाखा में जाकर ही करे जहां उस खाता धारक ने खाता खोल रखा है। अब इंटरनेट के आने से बैंकिंग व्यवस्था की सारी स्थिति अब बदल गई है। खाता धारक अपने खाते का प्रचालन देश में कहीं भी किसी भी शाखा में कर सकता है। खाता धारक को अपना अकाउंट प्रोफाइल मतलब खाता चित्र एक बटन दबाने से वो देख सकता है। वास्तव में कहीं भी बैंकिंग के रूप में व्यापारिक बैंकों ने बैंकिंग की अवधारणा और स्वरूप ही बदल दिया है। बैंकिंग अब जीवन की एक पद्धति बन गई है। चौथा अब हम इसमें समझते हैं debit card and credit card facilities, अर्थात डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड सुविधा। वर्तमान व्यापारिक बैंक अपने खाता धारक को डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड बच्चों इशू करते हैं और कई प्रकार की सुविधाएँ देते हैं। खाता धारक डेबिट कार्ड को दिखाकर या प्रयोग करके किसी भी प्रकार की वस्तु को खरीद सकते हैं। खरीदी गई वस्तु का भुगतान इलेक्ट्रॉनिक यंत्र द्वारा करके खाते में डेबिट करा लेता है। बच्चों क्रेडिट कार्ड कई प्रकार के होते हैं, आपने देखा ही होगा। यह क्रेडिट कार्ड खाता धारक को कई प्रकार के ऋण सुविधा भी प्रदान करते हैं। यह सुविधा कार्ड धारक को साख की उनकी क्रेडिट हिस्ट्री तथा ऋण भुगतान क्षमता अर्थात रीपेमेंट कैपेसिटी पर निर्भर करती है। सामान्यतः बच्चों लगभग 40 दिनों की अवधि के लिए ही ऋण कर मुक्त होता है। उसके बाद बैंक जो है दो प्रतिशत की दर से कमीशन चार्ज कर लेता है। अब हम समझते हैं तीसरी मुख्य सुविधा वो हमारी है बैंकिंग ऑन फ़ोन, फ़ोन पर बैंकिंग। बच्चों, फ़ोन पर बैंकिंग क्रिया बैंकिंग प्रणाली के आधुनिकीकरण का एक अन्य महत्वपूर्ण पहलू बन गया है। केवल टेलीफोनिक बातचीत द्वारा ही व्यापारिक बैंक अपने ग्राहकों को कई प्रकार के पैकेजेस प्रदान कर देते हैं। बातचीत पक्की होने पर छोटे ऋण अक्सर कर्जदारों के घरों तक भी पहुंचा दिया करते हैं। इन सुविधाओं के कारण खाता धारक को अपने खाते का ब्यौरा फ़ोन पर ही प्राप्त हो जाता है। फ़ोन बैंकिंग द्वारा बच्चों बैंकिंग सेवाओं का प्रसार अब दूर दूर तक फैल रहा है। अब हम समझते हैं चौथी मुख्य सुविधा, वो हमारी है डाइवर्सिफिकेशन ऑफ बैंकिंग, अर्थात बैंकिंग का विविधीकरण। बच्चों, बैंकिंग क्षेत्र में सुधारों की अब होड़ सी लग गई है। बैंकिंग क्रिया का उल्लेखनीय फैलाव अथवा विविधीकरण हो गया है। म्यूचुअल फंड्स, बाजार तथा जोखिम पूंजी अर्थात वेंचर कैपिटल बैंकों के विविधीकरण का एक महत्वपूर्ण अंग है। भारत सरकार ने कर छूट स्कीम के साथ भी इसको जोड़ दिया है। इस क्रिया को बहुत अधिक प्रोत्साहन अब दिया गया है। सामान्य जनता द्वारा म्यूचुअल फंड्स में निवेश पर कुछ आयकर में छूट की सुविधा भी अब दी जा रही है। और बच्चों, म्यूचुअल फंड इन्वेस्टमेंट से संबंधित जो भी रिस्क या जोखिम होता है वो बैंक का नहीं बल्कि निवेशकर्ताओं की लायबिलिटी होती है। एक अन्य सुविधा बच्चों है हाउसिंग फाइनेंस अर्थात आवासीय वित्त की। हाउसिंग फाइनेंस अर्थात आवासीय वित्त में बच्चों आजकल व्यापारिक बैंक बहुत अधिक बढ़ चढ़ कर भाग ले रहे हैं। और बच्चों, भारत में हाउसिंग फाइनेंस अर्थात आवासीय वित्त को टैक्स रिबेट अर्थात कर छूट के विकल्पों से जोड़ दिया गया है। हाल ही के वर्षों में आवासीय वित्त में भारी मात्रा में बच्चों वृद्धि हुई है। हाउसिंग फाइनेंस के साथ साथ बच्चों व्यापारिक बैंकों का शिक्षा संबंधी ऋण और वैयक्तिक ऋण विविधीकृत बैंकिंग का एक अन्य महत्वपूर्ण पहलू है। बच्चों, गैर जमानती शिक्षा संबंधी ऋण सार्वजनिक क्षेत्रीय बैंकिंग निगमों की एक सुस्पष्ट विशेषता रही है। इस प्रकार बच्चों हम क्या समझे कि भारत में बैंकिंग क्रिया के आधुनिकीकरण के ये सभी पहलू बैंकिंग प्रणाली के द्वारा बैंकिंग व्यवसाय एवं उपभोग तथा निवेश में भरसक उन्नति का संकेत दे रहे हैं। तो बच्चों, ये था हमारा आज का टॉपिक। तो बच्चों, उम्मीद करता हूँ आपको अच्छे से समझ आ ही गया होगा। तो नेक्स्ट टॉपिक हमारा होगा बारहवें चैप्टर से। तो बारह पॉइंट एक में कल हम पढ़ेंगे government budget and the economy अर्थात सरकारी बजट तथा अर्थव्यवस्था, ये पढ़ेंगे हम नेक्स्ट टॉपिक में। तो आज के कक्षा में इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।